Hello everyone, welcome your online class. Myself Neha Joshi, I am your science teacher in Navjyoti Global School Pahadpani. Hope you all are fit and fine at home. तो बच्चों आज मैं आपको क्लास सेवन्थ की साइंस का चैप्टर नंबर सिक्सटीन पढ़ाने जा रही हूँ, जिस चैप्टर का नाम है हमारा water a precious resource. Water मतलब पानी, जल, अ प्रीशियस रिसोर्स मतलब एक बहुमूल्य संसाधन। प्रीशियस मतलब बहुमूल्य और रिसोर्स मतलब संसाधन। तो इस चैप्टर में हम पानी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो आपको पैरा दिख रहा है, जल है तो कल है, ये एक स्लोगन है, ठीक है। If you have water you can think of the future. यदि आपके पास जल पानी उपलब्ध है तो आपका भविष्य क्या है, सुरक्षित है। You are perhaps aware the 22 March is celebrated as the World Water Day. A school celebrated Water Day and invite and invited posters from the children from of your age group. Some of these posters presented on the day are shown in figure 16.1. आप शायद जानते होंगे कि हर साल, ठीक है, हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस, वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है। तो आप सभी जानते हैं हर साल 22 मार्च को क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड वाटर डे, विश्व जल दिवस, ठीक है। और आपकी उम्र के बच्चों से विद्यालय या स्कूल में क्या मंगाए जाते हैं, पोस्टर्स मंगाए जाते हैं, ठीक है। जो आप इस तरह के पोस्टर्स आप लोगों ने भी तैयार करे होंगे, ठीक है। जब आप लोगों के स्कूल ऑफलाइन चलते थे तो आप लोगों से 22 मार्च को आपके वहाँ वाटर जो डे है, वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट हुआ करता था। तो इस टाइप के आप पोस्टर देख सकते हैं। आपने अपने से बड़े बच्चों को देखा होगा पोस्टर्स लाते हुए, तो देखो आपको डिफरेंट पोस्टर मिलेंगे, ठीक है। What is the message you get from these poster? Write your observation in your notebook and discuss them in class. तो आपको इन पोस्टरों में क्या संदेश मिलता था, मतलब वो पोस्टर से आपको पता क्या चलता था। तो आपको जो भी ऑब्जर्वेशन, जो भी प्रेक्षण या जो आप चीज़ें देखते थे उनको अपनी नोटबुक में नोट करो और उन चीज़ों में अपनी क्लास में बातचीत करो। Have you ever felt shortage of water at home और एट स्कूल? क्या आपने कभी भी पानी की किल्लत या पानी की कमी देखी घर में या फिर स्कूल में? Teachers must very often be advise you not to waste water. आपने देखा होगा आपके मम्मी पापा या फिर आपके टीचर्स क्या कहते हैं, पानी का ज़्यादा बर्बाद मत करो। No wonder we celebrate a water day every year to attract the attention of everybody towards the importance of water conserving.
तो इसमें कोई भी संदेश नहीं है कि हम जैसे आप आप हमारे मम्मी पापा, हमारे टीचर्स, जैसे हम सबको कहते थे कि पानी ज़्यादा बर्बाद मत करो, ठीक है। तो जो हर व्यक्ति, हर इंसान का कर्तव्य बनता है कि वो पानी को सुरक्षित करे। तो इस, ये वाटर डे मनाने का एक ये रीज़न होता है कि पानी की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करना, कि पानी हम वाटर, वर्ल्ड वाटर डे, विश्व जल दिवस इसलिए मनाते हैं कि लोगों का ध्यान जाए इस ओर कि पानी हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, पानी को किस तरह स्टोर करो, पानी को किस तरह यूज़ करो, कम से कम यूज़ करो, ज़्यादा बर्बाद मत करो, ठीक है। The amount of water recommended by the United Nations for drinking, washing, cooking, maintaining proper hygiene is minimum of 50 liters person per day. तो जो हमारी संयुक्त राष्ट्र, ठीक है, जो यूनाइटेड नेशन है, वहाँ जैसे खाने के लिए, नहाने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए एक पानी की मात्रा डिसाइड करिए, जैसे 50 लीटर कि 50 लीटर, ठीक है, तो उन्होंने प्रति व्यक्ति का 50 लीटर ये डिसाइड करा है कि वो पानी का यूज़ करेगा। तो यह मात्रा, दिस अमाउंट इज़ अबाउट, तो this amount is about two and half bucket of water per person per day. तो यह जो 50 लीटर अमाउंट होता है उनके हिसाब से ये होता है दो बकेट और एक आधा बकेट। एक इंसान को दो बकेट और आधा बकेट दिया जाएगा, जिसमें वो अपना खाना भी यूज़ करेगा, अपना नहाना धोना, ये सब चीज़ें, ठीक है, मेंटेनिंग अपनी हाइजीन, तो ये सब चीज़ें इस तरह यूनाइटेड नेशन ने ये कर रखा है। Is your family getting at least this much of water? If yes, you should consider yourself fortunate because millions of people in our country do not get enough water. What about your friends and their families? Share your experience with them. क्या आपके परिवार को इससे ज़्यादा पानी मिल रहा है या फिर इससे कम मिल रहा है? अगर आपके परिवार को इससे अधिक पानी मिल रहा है तो आप बहुत भाग्यशाली हैं, ठीक है। तो आ, क्योंकि हमारे देश में बहुत जगह ऐसी हैं जहाँ लोगों को पानी ही नहीं मिलता है। तो आ, ये आ, आगे को आपको एक्टिविटी करनी है, आपको देखना है कि आपके दोस्त या आपकी फैमिली फ्रेंड्स और लोगों को कितना पानी यूज़ करते हैं, इस लिमिट से उनको ज़्यादा पानी मिलता है या फिर वो डेली का कितना उनके पास पानी अवेलेबल होता है। In some places there is an acute shortage of water. Taps running dry, long queues for water, fight, march protests and for demand of water have become sight, especially during summer. Some of the newspaper clippings shown in figure clearly indicate it is not true that we face acute shortage of water.
तो कुछ स्थानों पर जल की बहुत कमी है। तो जैसे आप देख सकते हैं वहाँ नलों में पानी भी नहीं आता, नलों का पानी भी सूख जाता है और लंबी लाइनें लगती है पानी के लिए, लड़ाई झगड़े होते हैं, धरने में बैठते हैं लोग, प्रदर्शन करते हैं। और ये ज़्यादातर कब होता है? गर्मी के सीज़न पे, समर टाइम पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग दे रखी है, ठीक है, कि देखो increase your productivity, what if 2006 get less rain. तो इस तरह आप देख सकते हैं इसमें। नेक्स्ट है हमारा एक्टिविटी, नेक्स्ट है activity six sixteen point one, collect clipping from newspapers and magazines on the news items, articles and pictures related to water shortage. Paste them in your scrapbook and share it with your friends. List some problem faced by the people and discuss in the class. तो ऐसे ही आप समाचार पत्र, न्यूज़पेपर या फिर मैगजीन्स, पत्रिकाओं, ठीक है, इनसे जल की कमी से रिलेटेड न्यूज़ कलेक्ट करके उसको आप अपनी एक बुक, बुक में चिपकाइए, स्क्रैच बुक में, तो आप देख सकते हैं फिर आपको कितने सारे मतलब मैगजीन्स में वाटर से रिलेटेड न्यूज़ मिलेगी। तो फिर आप इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। ये आपकी एक्टिविटी है। Water shortage has become a matter of concern throughout the world. It is estimated that in few years from now, more than one third of people in the country could face water scarcity. Before we discuss why water is getting scarce, we must know how much water is available for use on our planet. तो जल की कमी को पूरा करने के लिए विश्व, ठीक है, विश्व में ये जो जल की कमी है एक चिंता बन गई है, सभी के लिए प्रॉब्लम है एक कि पानी कहाँ से आएगा। अगर पानी की इतनी कमी है तो पानी तो एक नेचुरल सोर्स है ना, आप पानी को बना भी नहीं सकते हो, या तो आप पानी को किसी केमिकल रिएक्शन के थ्रू बना पाते, पर हम ऐसा नहीं कर सकते। पानी क्या है, नेचुरल सोर्स है। तो ये सभी के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि अब से कुछ वर्ष पूर्व अनुमान लगाए कि अब से कुछ वर्ष बाद कि हमारे विश्व में बहुत पानी की कमी होने वाली, कि जैसे विश्व में आपका एक तिहाई, वन थर्ड ऑफ पीपल, जो हमारे विश्व में वन, जो टोटल लोगों की संख्या है उसका वन अपॉन थर्ड पार्ट पानी की किल्लत से बहुत बुरी तरह जूझेगा। तो पानी की किल्लत से जो भी हम ये इसके बारे में अभी आगे को जो भी हम डिस्कशन करेंगे, चर्चा करेंगे, उससे पहले हमें ये जानना आवश्यक है कि हमारे प्लेनेट में वाटर कितना अवेलेबल है, वाटर की कितनी मात्रा अभी अवेलेबल है, how much water is available. तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा how much water is available. Look at the picture of the earth taken from space. Why does it appear blue? Surely you can guess.
तो जो यहाँ पे हमारा पिक्चर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, जो कि सैटेलाइट के थ्रू खींचा गया है स्पेस से। तो आपको इसमें जो ब्लू ब्लू दिख रहा है ये क्या है? तो हम सभी गैस कर सकते हैं ये क्या है, पानी की मात्रा बताई गई है। जो ब्लू ब्लू है ये हमारे ओशियंस और हमारे रिवर्स ये सब इंडिकेट कर रहे हैं। You are aware that about 71% of the earth surface is covered with water. हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी का 71% पार्ट किससे कवर है, ढका हुआ है, पानी से। कितना part? 71%। Almost all the water on the earth is contained in the seas and oceans, river, lake, ice cap as ground water and in the atmosphere. और जो ये पानी है, ठीक है, पृथ्वी पर जो उपस्थित पानी है या तो हमारे समुद्रों में है या फिर महासागर में है, नदियों में है, तालों में है और आइस के रूप में है हमारे पोल्स पे, और कुछ ग्राउंड वाटर है। तो इस तरह हमारे जो एटमॉस्फेयर में पानी इस तरह हर जगह ओशियंस, लेक, इन सब जगह में है। However, most of the water is not fit for human consumption directly. तो इसमें से बहुत ज़्यादा पानी ह्यूमंस डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते। तो मनुष्य द्वारा ये पानी को हम, कुछ पानी ऐसा है जिसे हम डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते। The water that is fit for use is a fresh water. जो वाटर का हम यूज़ कर सकते हैं, जो सही रहता है, उसे हम कहते हैं fresh water. Perform the following activity to estimate roughly relative amount of water available in some sources. तो यहाँ पे आपको एक एक्टिविटी दी है, इसमें स्टेप्स दिए हैं, फिगर दिया है, ठीक है। तो आपको एक मीडियम साइज की बकेट लेनी है। तो अगर आ, जैसे मीडियम साइज की है, आपको फिर एज्यूम करना है that the water represent total fresh water. तो इस तरह यहाँ पे आपको एक टेबल दी है। तो नेक्स्ट है हमारा फॉर्म्स ऑफ वाटर। तो फॉर्म्स ऑफ वाटर मतलब जल की अवस्थाएँ। Are you afraid that continuous you use that continuous use will someday exhaust all the water available for use? You know that water on the earth has been maintained for millions of years by various processes which make the water cycle. You have studied the water cycle in class 6th. Write in your own words what you know about the water cycle. तो क्या आपको भी डर लगता है कि जल की इस प्रकार की पानी की जो किल्लत होगी तो इन फ्यूचर क्या होगा? तो हम जानते हैं कि जो हमारे पृथ्वी पर पानी की एक हमारी नेचुरल प्रोसेस होती है जिसके थ्रू हमें पानी मिलता रहता है। जो नेचुरल प्रोसेस क्या है? वाटर साइकिल। जैसे पानी का वाष्प बन के वापस से आसमान में जाना, फिर वहाँ पर से रेन के फॉर्म में हमें पानी देना। तो इस तरह वाटर साइकिल के प्रोसेस हमने क्लास सिक्स में पढ़ी थी।
तो जिसके थ्रू हमें पानी मिलते रहता है। You know that water circulate through the water cycle, it can be found in all three forms. तो जो हमें वाटर मिलता है वाटर साइकिल के थ्रू, ये किन किन फॉर्म में होता है? थ्री फॉर्म में, सॉलिड, लिक्विड, गैस। तो वाटर्स के, वाटर के कितने फॉर्म होते हैं? थ्री फॉर्म होते हैं या थ्री स्टेट होती है। सॉलिड मतलब ठोस, लिक्विड मतलब तरल और गैस गैस के फॉर्म में। At any given time somewhere on the earth the solid form snow and ice is present as ice cap at the poles. तो जो सॉलिड होता है, ठोस कौन सा होता है? बर्फ या फिर आइस के फॉर्म पे। तो स्नो और बर्फ के फॉर्म पे कहाँ मिलता है हमें? पोल्स पे मिलता है, जैसे माउंटेन्स में, ग्लेशियर में। Liquid water is present in the oceans, lakes, rivers and even underground. और जो लिक्विड होता है, जो तरल होता है, ये हमें कहाँ मिलता है? नदियों में, तालाबों में और अंडरग्राउंड वाटर। ये सब कौन सी स्थिति में, कौन सी स्टेट में होता है, कंडीशन में होता है, ठीक है, ये हमारी लिक्विड में होता है। और इसी तरह गैस, गैसियस फॉर्म हमें क्या मिलता है? वाटर वेपर। वाटर वेपर कौन सा फॉर्म होता है? गैस के फॉर्म में। The continuous cycling of water among its three forms keeps the total amount of water on the earth constant even when the whole world is using it. Does it give you any relief? तो जो हमें पृथ्वी पर, पृथ्वी पर जितने भी ह्यूमंस हैं, हमारी मानव जाति है, जितने भी जीव हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो हम सबकी आपूर्ति इस वाटर साइकिल के थ्रू होती है, ठीक है। तो इस जानकारी से आपको राहत मिली। Does it give you any relief? तो क्या इससे आपको थोड़ी सी राहत मिली कि वाटर साइकिल की प्रोसेस चलती रह रही है तो पानी हमें मिलता रह रहा है। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे देखो वाटर साइकिल का यहाँ पे वन स्टेप, टू स्टेप उसका वा-, वाष्प के रूप में बनना, थर्ड क्लाउड के रूप में, फिफ्थ इस तरह, और फोर्थ, थर्ड फोर्थ यहाँ देख सकते हैं आप, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ। तो आपके इस, इस तरह इसके सेवन स्टेप दिए गए हैं। तो आप देखिए most towns and cities have water system, have most towns and cities have water supply system maintained by the civic. तो बहुत, अ, जो हमारे जगह होती है, बहुत जगह इस सिविक्स के थ्रू वाटर सिस्टम को मेंटेन किया जाता है। तो इस तरह आपको यहाँ पे कुछ हमें स्टेप्स दिए हैं, सेवन स्टेप।
The water is drawn from nearby lakes, river, ponds, wells. The water is supplied through a networks of pipe. तो जो पानी होता है अधिकांश शहरों और जो नगरों में होता है, जल आपूर्ति की व्यवस्था बनी रहती है। तो वहाँ पे क्या होता है कि जो नगरों में होता है, नगरों के आसपास जितने भी झील या नदी तालाब होते हैं, वहाँ से पानी लाया जाता है या कुएँ के थ्रू, और इसके लिए एक जाल बिछा रहता है, जैसे कि पाइप्स का जाल, पाइप के थ्रू आपका पानी आना। Many village do not have such water supply system. बहुत सारे गाँव में इस तरह पाइप का जाल नहीं बिछा होता है जिससे कि पानी की सप्लाई हो सके। These people fetch water directly from the sources. तो वहाँ के लोग सीधे पानी, जहाँ सोर्स है पानी का, वहीं से जाके पानी भरते हैं। Often people and even children have to walk several kilometre to fetch water. तो पानी भरने के लिए लोग बहुत दूर दूर तक जाते हैं, ठीक है, बच्चे भी जाते हैं और उनके मम्मी पापा भी जाते हैं, बहुत दूर दूर से पानी लाते हैं। The children suffer a lot. बच्चों को इस प्रॉब्लम से बहुत जूझना पड़ता है। They can not attend school regularly since they spend in fetching water. तो वो स्कूल भी अपना रेगुलर नहीं जा पाते हैं उन एरिया में जहाँ पानी बहुत दूर से लाना पड़ता है, क्योंकि उनका ज़्यादा से ज़्यादा टाइम पानी लाने में ही चले जाता है। A large number of people draw water from well, tube well और हैंड पंप। मतलब बहुत बड़ी संख्या में लोगों की बहुत बड़ी संख्या पानी कहाँ से भरती है? कुओं से, ट्यूबवेल से और हैंड पंप से। From where do these source get water? तो इन कुओं में, हैंड पंप में पानी कहाँ से आता है? तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ground water as an important source of water. Ground water मतलब भौम जल या फिर भूमि से मिलने वाला पानी। तो ये एक इम्पोर्टेंट सोर्स है, महत्वपूर्ण स्रोत है पानी का। If we dig a hole in the ground near a water body, we may find that the soil is moist. अगर हम मिट्टी में कहीं पे गड्ढा खोलें तो हमें दिखता है कि मिट्टी में क्या है, मॉइस्ट है, नमी है। The moisture in the soil indicate the presence of water underground. तो वो जो नमी है, जो मिट्टी में नमी दिख रही है, वो क्या संकेत दे रही है? पानी की उपस्थिति का। मिट्टी के नीचे और अगर और नीचे खुले खोदे तो वो हमें क्या संकेत दे रही है कि पानी उपस्थित है। मिट्टी की नमी से हमें पता चल जाता है कि उस मिट्टी में पानी उपस्थित है या नहीं है। If we dig deeper and deeper, अगर हम उस गड्ढे को और गहरा और गहरा खोदें, we would reach a level where all the space between particles of soil and gaps between rocks are filled with water. तो हम एक उस लेवल पे, एक उस ऐसे स्तर पे पहुंचेंगे जहाँ पे आपको मिट्टी और जो हमारे पत्थर है उनके बीच में गैप दिखेगा और वहाँ पर आपका क्या होगा, पानी भरा होगा। The upper layer of this is called water table. तो the upper level of this layer, तो इस लेवल की जो परत होती है, उस परत की जो सबसे ऊपरी लेयर होती है, हम उसे क्या कहते हैं, water table. The water table varies from place to place.
And it may even change at a given place. The water table may be at a depth of less than meter or may or maybe several meters below the ground. The water found below the water table is called groundwater. What is the source of groundwater? तो जो हमारा ग्राउंड वाटर का स्तर होता है, लेवल होता है, वो अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग होता है। कहीं आपको बहुत जल्दी ही हमें पानी का लेवल मिल जाएगा और कहीं हमें बहुत नीचे तक खोदने के बाद भी पानी का लेवल नहीं दिखता है, बहुत ज़्यादा खोदना पड़ता है, डीपर डीपर खोदना पड़ता है। तो कहीं इससे हम पता कर सकते हैं कि हर जगह पे सेम हमें वाटर लेवल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो जो मिट्टी का लेवल होता है, या तो वो बहुत एक मीटर पे ही मिल जाएगा या फिर बहुत नीचे दस मीटर या फिर आपको आठ नौ मीटर नीचे खोदना पड़ेगा। तो जो मिट्टी के नीचे, मिट्टी के नीचे पाया जाने वाला जो पानी होता है, हम उसे क्या कहते हैं? ग्राउंड वाटर। तो अब ये मिट्टी के नीचे पानी आता कहाँ से? ग्राउंड वाटर का सोर्स है क्या? The rain water and water from other sources such as river and ponds seeps through the soil and fill the empty spaces and creeps deep below the ground. The process of seeping of water into the ground is called infiltration. The groundwater thus gets recharged by this process. At place, the groundwater is stored between layers of hard rock below the water table. This is known as aquifer. Water in the aquifers can be usually pumped out with the help of tube wells or hand pump. तो जो हमारा बारिश होती है, ठीक है, बारिश या फिर अन्य स्रोत जैसे कि नदियों या तालाब से जो मिट्टी होती है, पानी वाली मिट्टी, वो रिसकर भूमि, भूमि के नीचे पहुँच जाती है। जैसे बारिश आती है तो बारिश के साथ मिट्टी, पानी और मिट्टी दोनों जाते हैं, तो पानी कहाँ जाता है? हमारा नीचे जाता है। तो वो मिट्टी के साथ पानी नीचे चले जाता है, नीचे ग्राउंड में चले जाता है। तो जिससे वो नीचे जो हमारे दरार होते हैं या जो नीचे खाली स्थान होता है मिट्टी के अंदर, उनको भर देता है। तो इस, इस भूमि के इस भूमि के अंदर पानी के इस तरह फ्लो होने को हम क्या कहते हैं? इनफिल्ट्रेशन, ठीक है। Into the process of seeping of water, seeping मतलब रिसाव, पानी के ज़मीन में पानी का भूमि द्वारा इस तरह का रिसाव क्या कहलाता है हमारा? इनफिल्ट्रेशन कहलाता है। तो इस प्रक्रम द्वारा हमारा जो मिट्टी की, मिट्टी के अंदर, ग्राउंड के अंदर जो हमारा वाटर होता है वो हमारा हमेशा हमें मिलता रहता है, ठीक है। तो आपने कई स्थानों पर देखा होगा कि मिट्टी के नीचे बहुत सारे कठोर चट्टानें पाई जाती हैं और चट्टानों और मिट्टी के बीच में क्या होता है? पानी होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? एक्वीफायर। तो उस टेबल को जहाँ पे स्टोर होता है पानी, उसे हम कहते हैं एक्वीफायर। और ये पानी को किस तरह हम ऊपर ग्राउंड में लाते हैं, हमारे ऊपर हम किस तरह भरते हैं? ट्यूबवेल या फिर हैंड पंप के थ्रू।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको एक डायग्राम दिया है ground water and water table. तो देखो स्ट्रीम या लेक, हमारा वाटर टेबल और एक्यूफायर और ग्राउंड वाटर देख सकते हैं आप कितने नीचे है, ठीक है। तो इस तरह हमारा ये डायग्राम है। तो नेक्स्ट है हमारा डिप्लीशन ऑफ वाटर टेबल। तो डिप्लीशन ऑफ वाटर टेबल मतलब, डिप्लीशन का मतलब होता है अवक्षय। तो जो वाटर टेबल है, जो हमारा भौम जल का स्तर है, उसका अवक्षय। Water drawn from under the ground, Water drawn from under the ground gets restored by seepage of rainwater. The water table does not get affected as long as we draw as much water as is replenished by natural process. However, water table may go down if the water is not sufficiently replenished. This may happen due to many reasons: increase in population, industrial and agriculture activities are some common factor affecting water table. Scanty rainfall in another factor that they deplete the water table. Yet another factor affecting water table could be deforestation and decrease in the effective area of seepage of water. तो जैसे हम पानी के नीचे से, ठीक है, ग्राउंड वाटर से हम क्या निकाल रहे, पानी निकाल रहे, तो पर वहाँ हम तो पानी यूज़ कर रहे, पर वहाँ पानी की जो पूर्ति है वो किस तरह होगी? जैसे पानी था हमने ले लिया ग्राउंड वाटर से, अब ग्राउंड वाटर में पानी कहाँ से आएगा? तो ये जो हमारा इस तरह का हमारा ये प्रोसेस होती है, जैसे हम पानी निकाल रहे हैं तो इससे क्या हो रहा है, हमारा नीचे ग्राउंड लेवल ज़्यादा तो प्रभावित नहीं होता है, ठीक है, पर अगर हम एक लिमिट से ज़्यादा पानी निकाल दें ग्राउंड वाटर से तो प्रभावित होने लगता है। तो जैसे कि जो हमारी नेचुरल प्रोसेस के द्वारा पानी तो प्रोवाइड हो रहा है, जैसे वाटर साइकिल हो रहा है, वाटर साइकिल के थ्रू पानी मिलते जा रहा है, पर अगर कभी वाटर साइकिल सही टाइम पे ना हो, हमारी कहीं बहुत टाइम होता है कि पानी सूख जाता है या फिर लोगों की संख्या बढ़ जाती है, तो उससे हमारा ग्राउंड लेवल इफ़ेक्ट करता है। जैसे आपने हैंडपम्प से आप रोज़ भरते हो, हंड्रेड लोग पानी भरते हैं, ठीक है, एक हैंडपम्प से, अचानक से जनसंख्या बढ़ गई, हंड्रेड के बजाय टू हंड्रेड भर रहे हैं, टू हंड्रेड के बजाय थ्री, थ्री के बजाय फाइव हंड्रेड एक दिन भरने लगे, तो क्या वो हैंडपम्प से आपको उतना पानी मिलेगा? और हमारा जो नेचुरल प्रोसेस के थ्रू जैसे वाटर साइकिल हो रही थी तो पानी की पूर्ति हो रही थी, नीचे पानी का लेवल सही था, पर कई टाइम से पानी बारिश भी नहीं हुई है तो नीचे पानी का लेवल भी ठीक नहीं है, तो इस तरह से वाटर का क्या हो जाता है, डिप्लीशन हो जाता है। तो जैसे इसका मेन रीज़न है इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, बढ़ती हुई जनसंख्या, ठीक है। Increasing population create demand for construction of house, shop, office, roads and pavements. अगर जनसंख्या बढ़ रही है तो लोगों को क्या अपने भवन, दुकान, कार्यालय, इन सब ये सब चीज़ें भी बनाएंगे लोग। फिर इससे related this decrease the open areas like parks and playground. तो इससे क्या होगा, हमारे जो पार्क हैं और जो प्लेग्राउंड है उनकी जो हमारी काउंटिंग है वो कम होगी। उस जहाँ पे पार्क और प्लेग्राउंड बनते हैं वहाँ पे ज़्यादा जब लोग बढ़ेंगे तो लोग अपने लिए मकान बनाएँगे, तो पार्क और प्ले प्लेग्राउंड कम हो जाएँगे, ठीक है। This in turn decrease the seepage of rain water into the ground. तो अब लोगों ने अपने मकान बना दिए सब जगह पे, तो जिसके कारण जो हमारा मिट्टी पानी का रिसाव कर रही थी वो कैसे करेगी? अब वहाँ पे तो आपका मकान हो गया, अगर वहाँ पे नॉर्मल आपका खेत जैसा या फिर मैदान खाली होता तो वो क्या करता, पानी को स्टोर करता। पर अब वहाँ पे मकान हो गए, दुकान हो गए, तो पानी को कैसे स्टोर करेंगे? What could be the consequence? Recall that pakka floor does not allow water to seep in easily. तो जो पक्का फ्लोर होता है, जो हमारे पक्के मकान होते हैं, उनमें हमारा पानी का रिसाव नहीं होता है। जैसे आप एक एक्टिविटी कर सकते हैं, आप जैसे अपने फ्लोर पे अपने घर के अंदर पानी डालो, ठीक है, एक ग्लास ऐसे पानी ज़मीन में फेंक दो, वो पानी कहाँ जाता है? क्या ज़मीन उस पानी को सोख लेती है? नहीं सोखती है। और यही एक्टिविटी आप थोड़ा घर के बाहर पे जाके करो, कहीं पे आप एक बाल्टी पानी डाल दो, ठीक है, जहाँ पे मिट्टी है, तो आप क्या देखोगे, मिट्टी पानी को सोख ले रही है। तो यही रीज़न है पॉपुलेशन के बढ़ने से पानी के जो हमारा मिट्टी द्वारा रिसाव हो रहा है, सीपिंग हो रहा है, उसमें क्या आ जा रही है, कमी आ जाती है। इसी तरह दूसरा रीज़न है इंक्रीजिंग इंडस्ट्री। जो हमारे कारखाने हैं, उद्योग हैं, उनमें जो हमारे बढ़ते हुए उनकी संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। Water used by all industry, almost everything that we use need water somewhere. In its production process, the number of industry is increasing continuously. Water used by most of the industry is drawn from the ground. तो जैसे हमारे उद्योग कारखाने ये सब बढ़ रहे हैं, ठीक, तो जब वो बढ़ रहे हैं, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग हो रहे हैं, तो उनको पानी भी तो चाहिए। अपना प्रोडक्शन हर चीज़ में पानी का यूज़ होता है। आप कुछ भी बनाओ, आप कपड़े बनाओ, आप कोई भी मटेरियल तैयार करो, आपका हर जगह पानी का यूज़ होता है। तो बढ़ती हुई इंडस्ट्री अगर होगी तो हमारे पानी की भी ज़रूरतें बढ़ेंगी, तो पानी की उतनी पूर्ति कहाँ से होगी? तो नेक्स्ट है हमारा टॉपिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर, जल का वितरण। The distribution of water over the globe is quite uneven due to a number of factors. अनेक कारणों से विश्व में विभिन्न क्षेत्र में पाए जाने वाले जल में जो पानी का वितरण होता है, ठीक है, जो हमारा जल का वितरण है वो असमान है, वो हमारा कोई मैच नहीं है, हर जगह अपना अपना तरीका है पानी का। Some places have good amount of rain and are water rich. On the other hand, there are desert which have scanty rainfall. जैसे कुछ स्थान है जहाँ बहुत बारिश होती है, वहाँ पानी अच्छी मात्रा में उपलब्ध है, ठीक है, वहाँ इतना पानी उपलब्ध है कि सभी के लिए पर्याप्त हो। और दूसरी ओर, ठीक है, ऑन द अदर हैंड, और दूसरी ओर आप देखो कि रेगिस्तान जैसी जगह में जहाँ बारिश कम होती है और पानी भी बहुत कम उपलब्ध है।
India is a vast country and the rainfall is not the same everywhere. Some region have excessive rainfall while some other have little rainfall. Excessive rainfall cause floods whereas the absence of result in droughts. Therefore, some region in our country may have floods while other may suffer from droughts at the same times. तो जैसे कि इंडिया एक विशाल देश है, ठीक है, भारत एक बहुत विशाल देश है जहाँ हर जगह अलग-अलग टाइम पे बारिश होती है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बारिश हो रही है तो ज़रूरी नहीं है कि राजस्थान में भी बारिश हो रही हो, गुजरात में भी बारिश हो रही है। तो कहीं बारिश बहुत ज़्यादा होती है जिसकी वजह से वहाँ बाढ़ भी आ जाती है, और उसी टाइम पे कहीं बारिश बिल्कुल भी नहीं होती और वहाँ सूखा पड़ जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, हमारे पश्चिम बंगाल में बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो वहाँ बाढ़ भी आ जा रही है, ठीक है, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा। और दूसरी ओर आप देखो राजस्थान, अभी अगर पश्चिम बंगाल में बाढ़ आ रही है तो राजस्थान में इसी टाइम पे क्या पड़ा है, सूखा पड़ा है, क्योंकि वहाँ बारिश ही नहीं हुई है। तो इस तरह अलग ज़रूरी नहीं है कि यहाँ बारिश हो रही है तो दूसरी जगह भी बारिश हो रही है। तो नेक्स्ट है हमारा वाटर मैनेजमेंट। तो ये वाटर मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का मतलब होता है जल का प्रबंधन। You have read in class six that in many place a regular supply of water is provided by a well planned well planned pipe system. When the civic authorities supply water through pipes, not all of it may reach the destination. You might have seen water supply pipes leaking and a lot of water gushing out of the pipe. It is the responsibility of the civic authorities to prevent such wastage of precious water. तो हमने CLASS 6 में पढ़ा था कि अनेक स्थान पर जो जल की पूर्ति है वो किससे होता है, पाइप के थ्रू, ठीक है। जो वहाँ का जो हमारे, अ, लोग होते हैं जिनको पानी की जि-, जिम्मेदारी सौंपी जाती है, वहाँ के जो अधिकारी होते हैं, ठीक है, उनको जो पानी की सब जिम्मेदारी सौंपी जाती है वहाँ पाइप के थ्रू होता है। तो आपने देखा होगा कि बहुत जगह पे क्या होता है, पानी का हमारा वेस्ट होता है, कहीं पे पाइप हमारा टूटा होता है या कहीं पाइप में छेद पड़ा होता है तो वहाँ पे पानी की बहुत सारी क्या होती है, लॉस्ट होती है, पानी की बहुत सारी मात्रा में पानी हमारा व्यर्थ जाता है। तो ये किसकी गलती है, ये हमारे उन सिविक्स की गलती है ना, उन अधिकारियों की गलती है कि वो उन चीज़ों में ध्यान नहीं दे रहे, जिससे हमारा जो पानी है वो बहुत वेस्ट जा रहा है। मिसमैनेजमेंट और वेस्टेज में take place at the level individual also, also of knowingly और unknowingly waste water while brushing teeth, shaving, bathing, washing and during many other activities. तो इस तरह वहाँ पे पानी का बर्बाद हो रहा। तो एक हम ज़रूरी नहीं है हम उन अधिकारियों से ही कहें कि वो ही पानी का बर्बाद करें, उसके अलावा आप खुद, ठीक है, एक पर्सन खुद नहाने में, ब्रश करने में, कपड़े धोने में, इन सब चीज़ों में कितना पानी वेस्ट करता है। Leaking taps is another source of huge water wastage. We waste water as though we do not need water the next time. तो जो हमारे नलों से पानी बहता है वो भी एक बड़ा सोर्स है पानी का, जो वेस्ट कर रहे हैं हम इसका। तो हम पानी का इस तरह वेस्ट करते हैं कि कल के दिन हमें उसकी अब ज़रूरत ही नहीं है। We have seen that most of the water that we get as a rainfall just flow away. This is the waste of precious natural resources. The rainwater can be used to recharge the groundwater. This is referred to as a rainwater harvesting. तो आपने देखा होगा जो वर्षा जब पानी होती है, जो हमारा रेनफॉल होती है, तो जो वर्षा हमें मिलती है उसका पानी हमेशा बह जाता है। तो वो एक नेचुरल सोर्स है, प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है, जिससे प्राकृतिक स्रोत है जिससे हमें पानी मिल रहा है, पर हम उस प्राकृतिक स्रोत की कदर नहीं करते हैं, हम उस पानी को कभी भी स्टोर नहीं करते हैं, ठीक। तो अगर आप उस पानी को स्टोर करें तो वो क्या कहलाया जाता है, वाटर हार्वेस्टिंग। तो उस पानी का स्टोर आप कर सकते हैं। तो हमने क्लास सिक्स में पढ़ा था कि किस तरह हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग करके उस पानी का यूज़ खेतों के लिए और चीज़ों के लिए वापस से उसे रीयूज़ कर सकते हैं। We have at many place in India an old an age old practice of water storage and water recharge like Bawris. Bawri was the tr- traditional way of collecting water. With time of the Bawris fell into disuse and garbage started piling in these reservoirs. However, because of this acute water so- shortage, people in these area have had to rethink. The Bawris are being revived. Today, the situation is that in spite of scanty rains, these places are managing their water needs well. तो हम भारत के अनेक जगहों पे जल के भंडारण के लिए, ठीक है, बावरी बनाया जाता था। तो पुराने समय में बावरी बनाने की जो प्रथाएँ थी वो ज़्यादा थी। तो बावरी में एक ये पारंपरिक तरीका था पानी स्टोर करने का, जो लोगों का जो पूर्वज थे उनका एक तरीका था। तो पहले अब पर आजकल के टाइम पे उन बावरी का रख रखाव बंद कर दिया है, जिससे क्या हो रहा है, हमारा जलाशयों में धीरे धीरे हमारी जो पानी है वो कम होते जा रहा है। तो अब जैसी उस जगह, उन जगहों पे जहाँ बावरी बनाए जाते थे वहाँ पानी की किल्लत शुरू होने लग गई, क्योंकि बावरी का कोई अच्छे से रख रखाव नहीं करता था तो बावरी भी ख़त्म हो गई थी। तो वापस से अब जब वहाँ पानी की किल्लत होने लगी तो वापस से बावरी का स्टार्ट किया गया और उसके अच्छे से रख रखाव करा गया। तो अब उन जगहों में पानी की अच्छे से आपूर्ति हो रही है। A farmer using water in the field can also use water economically. Maybe you have heard of drip irrigation. Drip irrigation is a technique of watering plants by making use of narrow tubing which deliver water directly at the base of plant.
तो जो किसान होते हैं, ठीक है, जो किसान खेती करते हैं, वो अपने खेतों में पानी किस तरह देते हैं? तो आपने सुना होगा ड्रिप इरिगेशन, ठीक है। तो ड्रिप इरिगेशन एक टेक्निक है, ठीक है, जिसके थ्रू पानी हमारा सिर्फ पौधों की जड़ों पे जाता है, जिससे पानी का वेस्ट नहीं होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं drip irrigation in a field, किस तरह ड्रिप इरिगेशन किया जाता है। What role you can play, आप अप, आपकी क्या भूमिका है या आप क्या भूमिका निभाते हैं। Have you ever shown concern if you saw a tap leaking in your house, school और any other place? Leaking tap waste of lot of water, you must take effort to stop this leakage. क्या आपने कभी ध्यान दिया, क्या आपने कभी अपने घर में या फिर अपने स्कूल में कहीं नल खुला है तो उसे बंद करा? तो आपको कभी लग, आपने अपना क्या योग दिया, योगदान दिया कहीं पे पानी का अगर वेस्ट हो रहा है तो आपने वहाँ पे पानी का वेस्ट ना हो तो ऐसी कोई कार्य करे? There are number of ways you can adopt to minimize the wastage of water, let us begin. तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिनसे आप क्या कर सकते हो, जो वाटर का वेस्ट हो रहा है उसे आप खुद अपने आप, आपके हाथों में है कि अगर कहीं पे पानी टपक रहा है तो आप उस नल को बंद कर दो, तो इस तरह आप अपना योगदान दे सकते हो पानी बचाने में। तो यहाँ पे आपके देखो दो हैबिट दी हैं। Turn off taps while brushing, जब आप ब्रश कर रहे हो तो नलों को बंद करना चाहिए, पानी को, पानी का आपको व्यर्थ वेस्ट नहीं करना है। Mop the floor instead of washing, ठीक है, फर्श को पानी से धोने के बजाय उसमें आप क्या कर दीजिए, पोछा लगा लीजिए, जिससे हमारा पानी का ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा। Effect of water scarcity on plants, जो हमारे प्लांट्स हैं, प्लांट्स पर पानी की कमी का क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। You must have seen potted plants wilting and ultimately drying up if they did not get water even for few days. You have already learnt in chapter 1 that plants need water to get nutrients from the soil to prepare their food. Just imagine the consequence if water is not available to plants. तो आपने देखा होगा, अगर आपने ध्यान दिया होगा कभी, अगर आप गमलों में पानी ना डालो, ठीक है, जो गमले लगाए उनमें पानी ना डालो तो कुछ टाइम बाद वो सूखने लगते हैं, वो मिट्टी भी सूख जाती है, फिर वो पौधे भी सूख जाते हैं। तो हमने class, chapter, class chapter six, one में पढ़ा था, क्लास सिक्स में भी और क्लास सेवन्थ में भी, कि जो हमारा पानी होता है पौधों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। बिना पानी की, आ, बिना पानी को लिए वो अपना भोजन नहीं तैयार कर सकते, क्योंकि प्लांट्स तो भोजन तैयार करते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू, तो उसमें उनको क्या चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है। और पानी के जरिए ही उनकी बॉडी में, ठीक है, प्लांट्स की बॉडी में हमारा न्यूट्रिएंट्स का फ्लो होता है मिट्टी के जरिए। अगर पानी नहीं होगा तो वो ही सूख जाएँगे, वो कैसे अपने फोटोसिंथेसिस के थ्रू भोजन बनाएँगे।
तो नेक्स्ट है अब हमारे हमारा जल हमारा जीवन। तो आपने ये स्लोगन सुना होगा, ये भी एक स्लोगन है, हमारा जल हमारा जीवन। तो इसके कीवर्ड्स हैं हमारे aquifer depletion, drip irrigation, ground water infiltration recharge, water harvesting and water table. तो यहाँ पे इस चैप्टर की समरी है। देखो, water is essential for all living being. Water के तीन फॉर्म्स होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, वेपर, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अब हम इसकी एक्सरसाइज पे। तो पहला है इसका ट्रू एंड फॉल्स। तो फर्स्ट है हमारा ट्रू एंड फॉल्स, ठीक है। ट्रू एंड फॉल्स आप इजी कर सकते हो। देखो, water shortage is a problem faced only by people living in rural areas, false. क्या सिर्फ जो रूरल एरियाज में रह रहे हैं उन्हीं, उन्हीं को पानी की दिक्कत होती है? नहीं, पानी की दिक्कत आजकल हर किसी को है, ज़रूरी नहीं है जो रूरल एरियाज में रह रहे हैं उन्हीं को है। तो इस तरह आप इसके ट्रू एंड फॉल्स के आंसर दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है explain how ground water is recharge. जो हमारा ग्राउंड वाटर है वो कैसे रिचार्ज होता है? तो कैसे होता है? वाटर साइकिल के थ्रू, ठीक है। तो आप देख सकते हैं rain water and the water forms water bodies on the earth surface pass through the soil by the process infiltration. Question number third है there are ten tubewells in a lane of fifty house. पचास घर हैं जहाँ पे आपके दस ट्यूबवेल हैं, ठीक है। What could be long term impact on the water table? तो इससे हमारे वाटर टेबल पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? तो देखो, if the people of fifty house use the ten tubewells, the water is required by them is drawn from the ground. If these tubewells are used for long time, then the water ground, ground water would be reduced and the water table would go down. अगर ये प-, पचास घर, ठीक है, दस ट्यूबवेल का पानी लगातार यूज करते रहेंगे, ठीक है, तो एक लिमिट ऐसी आएगी जब जो हमारा, क्योंकि इन ट्यूबवेल में पानी कहाँ से आ रहा, ग्राउंड वाटर से, ज़मीन से, और एक टाइम ऐसा आएगा जब ज़मीन में जो लेवल है वो बहुत डाउन चले जाएगा। तो इस तरह इसका इस तरह से इफेक्ट पड़ेगा। You have been asked to maintain a garden, how will you minimize the use of water? तो आपसे अगर कोई कहे कि आप अपने गार्डन को किस तरह मेंटेन करोगे, तो आप उसमें क्या वाटर में आप क्या ऐसा कर सकते हो कि आपके गार्डन को भी अच्छे से आप मेंटेन कर सको और पानी भी कम लगे। तो आप उसमें ड्रिप इरिगेशन यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, पानी हमारा सिर्फ पौधों की ज-, पौधों में जाता है, उसका और वेस्ट नहीं होता है।
नेक्स्ट है explain the factors responsible for the depletion of water. तो कौन से फैक्टर हैं जो हमारे वाटर डिप्लीशन के लिए इफ़ेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, जो हमारे वाटर डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, उत्तरदायी हैं। तो हमारा है एक तो बढ़ती हुई जनसंख्या और बढ़ते हुए हमारी इंडस्ट्रीज़ और बढ़ती हुई एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन फैक्टर दिए हैं जो हमारे रिस्पॉन्सिबल हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है fill up. People obtain ground water through tube wells, hand pump. Three forms of water are solid, liquid, gas. The water being layer on the earth is aquifer. The process of water seepage into ground is called infiltration. तो नेक्स्ट है which of the following is not responsible for, ये भी इजी है। और लास्ट क्वेश्चन नंबर एट था आपका choose the correct option. Make a sketch showing ground water and water table. तो आप इस तरह से स्केच बनाएँगे जो हमारा ground water and water table को शो कर रहे हैं। तो ये था हमारा वाटर से रिलेटेड कि हम पानी को किस तरह स्टोर कर सकते हैं, पानी का किस तरह कम से कम यूज़ कर सकते हैं और पानी को अपने फ्यूचर के लिए किस तरह स्टोर कर सकते हैं।